आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, तो क्वेश्चन है यहाँ पर कि y square is equal to four x हमारा C_1 कर्व है। C_2 कर्व ऑब्टेन करते हैं जब हम इसको 120 डिग्री से एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन देते हैं, और C_3 हमारा रिफ्लेक्शन आता है C_2 का जब हम y इक्वल्स टू एक्स में उसका रिफ्लेक्शन लेते हैं। S1, S2, S3 हमारे क्या दे रखे हैं, foci हैं C1, C2, C3 के, जहाँ पर S1 की वैल्यू मेरी x one comma y one, S two की value x two comma y two और S3 की value x three comma y three है। तो हमें वैल्यू बतानी है x one square plus x two square plus x three square और y one square plus y two square plus y three square, इसकी हमें वैल्यू बतानी है, राइट। तो हमारा जो इक्वेशन है वो है y square is equal to four x. आराम से हम जानते हैं कि ये PARABOLA है जिसका सेंटर वन कॉमा ज़ीरो पर है, ठीक है। ये लाइन है हमारी, हमको इसका जो इक्वेशन है वो हमको क्या करना है, 120 डिग्री से रोटेट करना है, यानी कि यहाँ कहीं आ जाएगा, ये हमारी नई लाइन बनेगी। तो अब अगर ये एक के डिस्टेंस पर है तो यहाँ पर भी ये फोकस कितने के डिस्टेंस पर होगा, एक के डिस्टेंस पर होगा। अगर ये 120 है, राइट, अगर ये 120 है तो ये एंगल कितना हो जाएगा, ये एंगल 30 डिग्री हो जाएगा। तो अब सिंपली एक चीज़ बन जाती है कि ये हमारा रेक्टेंगल बन गया। तो ये लेंथ कितनी होगी, one cos thirty, one cos thirty मतलब रूट थ्री बाय टू, और ये लेंथ कितनी हो जाएगी, ये लेंथ मेरी हो जाएगी वन बाय टू, यानी कि साइन में बेसिकली, राइट। तो सेंटर जो ये वाला मेरा कर्व जो नया बनेगा वो C_2 कर्व बन जाएगा। ये किसकी फोकस होगा, S2 होगा। तो S2 की वैल्यूज़ क्या क्या हैं, S2 की वैल्यूज़ है minus one by two comma minus root three by two. अब अगर मैं किसी भी x इक्वल्स टू वाई पर रिफ्लेक्शन लेता हूँ तो ये क्या करता है, जो नया जो इमेज बनेगी वो क्या होगी, ऑल्टरनेट, मतलब जो x होगा वो y बन जाएगा और जो y होगा वो x बन जाएगा। यानी कि सिंपली S3 की वैल्यू क्या आ जाएगी, S3 की वैल्यू आ जाएगी minus root three by two comma minus one by two, और S1 हमें ऑलरेडी पता है वन कॉमा ज़ीरो था, राइट। तो अब summation of x one square x I square I equals to one two three, one square one, one by four plus root three by two मतलब थ्री बाय फोर, ये आ गया दो। अब समेशन ऑफ वाई आई का square I equals to one two three, Zero plus three by four plus one by four is equal to one. तो दोनों का समेशन कितना हो जाएगा? दोनों का समेशन आ जाएगा थ्री। तो मेरा आंसर क्या बन जाएगा? आंसर बन जाएगा ऑप्शन बी थ्री। ये मेरा फाइनल आंसर हो जाएगा। Thank you so much for watching the video.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।